आज हम पढ़ेंगे प्लेटो के न्याय संबंधी विचार। प्लेटो ने अपने न्याय से संबंधित विचार क्यों दिए, क्या कारण रहे, तो उन सभी की हम बात करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं प्लेटो के न्याय संबंधी विचार। देखो, अगर प्लेटो की बात करें तो प्लेटो का जो जन्म हुआ था वो यूनान देश, कौन सा देश? यूनान देश में एक राज्य की हम बात कर लें, एथेंस। तो प्लेटो का जो जन्म हुआ वो यूनान के एथेंस राज्य में हुआ। अब वहाँ पर सिस्टम क्या था? तो एथेंस में ये सिस्टम था कि शासक का जो चुनाव होता था, शासक का चुनाव वो कौन सी पद्धति पर था? तो शासक का चुनाव उसके लिए जो पद्धति थी, सिस्टम जो था वो था लॉटरी सिस्टम। और लॉटरी सिस्टम से तात्पर्य है कि शासक कोई भी व्यक्ति बन सकता था। लॉटरी में जिसका नंबर आ गया वो क्या बन जाता था? एथेंस का शासक बन जाता था। तो इस प्रकार से जब कोई भी व्यक्ति शासक बन सकता था तो वहाँ पर न्याय की कल्पना करना भी संभव नहीं है, वहाँ पर न्याय स्थापित नहीं हो पाएगा। तो इस प्रकार से अयोग्य व्यक्ति भी क्या बन जाता था? शासक बन जाता था। तो ये व्यवस्था प्लेटो को पसंद नहीं आई। उसका मानना था कि योग्य व्यक्ति क्या बने? शासक बने। तो शासक बने योग्य व्यक्ति, लॉटरी सिस्टम नहीं हो। उसके लिए उसने अपने विचार दिए और वो विचार कौन से विचार थे? न्याय संबंधी विचार। और न्याय के बारे में प्लेटो ने कहा, तो प्लेटो प्लेटो ने न्याय के बारे में कहा कि न्याय न्याय मानवीय आत्मा का गुण है। न्याय को मनुष्य की आत्मा का क्या माना गया है? गुण माना है। किसने माना? प्लेटो ने माना। क्योंकि मनुष्य की आत्मा का गुण है और एक प्रकार से इसे क्या माना गया? इसे सद्गुण माना गया।
कौन सा गुण माना गया? सद्गुण माना गया। लोगों की भलाई करना ये व्यक्ति को अच्छा लगता है, इसलिए न्याय की क्या होती है? स्थापना होती है। तो न्याय मानवीय आत्मा का गुण है, वो कैसे है? तो प्लेटो ने न्याय को परिभाषित करने के लिए एक महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी जिसका नाम था रिपब्लिक। तो प्लेटो की पुस्तक का क्या नाम था? रिपब्लिक, जो किस पर लिखी गई है? जो न्याय पर लिखी गई है। इस पुस्तक में प्लेटो ने न्याय के बारे में ये कहा कि न्याय दो प्रकार का होता है। न्याय के कितने रूप माने? तो न्याय के रूप माने दो। तो न्याय के रूप प्लेटो ने कितने माने? न्याय के रूप माने दो, कि न्याय दो प्रकार से स्थापित हो सकता है। एक तो उन्होंने कहा कि व्यक्तिगत न्याय और दूसरा उन्होंने कहा सामाजिक न्याय। तो न्याय के दो रूप माने, एक व्यक्तिगत न्याय और दूसरा सामाजिक न्याय। व्यक्तिगत न्याय और सामाजिक न्याय। अब व्यक्तिगत न्याय को भी उन्होंने तीन भागों में बांटा और सामाजिक न्याय को भी तीन भागों में बांटा। अब अभी हमने बात की थी कि प्लेटो ने कहा कि न्याय मानवीय आत्मा का क्या है? गुण है, जो चाहता है कि दूसरों की क्या हो, भलाई हो। कि मानव की आत्मा में एक प्रकार से सद्गुण है न्याय, ठीक है। अब न्याय के दो रूप बताए, एक व्यक्तिगत, दूसरा सामाजिक न्याय। व्यक्तिगत न्याय के बारे में प्लेटो ने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो, तो प्रत्येक व्यक्ति के बारे में कहा कि प्रत्येक व्यक्ति में, तो प्रत्येक व्यक्ति की जो आत्मा होती है उसके बारे में बता रहे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति में तीन गुण पाए जाते हैं। प्रत्येक व्यक्ति में कितने गुण माने? प्लेटो ने तीन गुण माने। तो प्लेट प्लेटो कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति में तीन गुण हैं और उन तीन गुणों को उन्होंने डिवाइड किया है। एक नंबर की उन्होंने बात की है बुद्धि, दो नंबर पर उन्होंने कहा शौर्य और तीन नंबर पर उन्होंने कहा तृष्णा। तो इस प्रकार से व्यक्तिगत न्याय को तीन भागों में बांटा गया, बुद्धि, शौर्य और तृष्णा। अब प्लेटो ये कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति में ये तीन ही प्रकार के गुण होते हैं। प्रत्येक व्यक्ति की आत्मा में कितने गुण माने गए हैं? तीन गुण माने गए हैं, बुद्धि, शौर्य और तृष्णा। लेकिन इसके बारे में उन्होंने कहा कि ये जो गुण होंगे, बुद्धि, शौर्य और तृष्णा, किसी व्यक्ति में बुद्धि ज़्यादा होगी, ठीक है, तो बुद्धि ज़्यादा होगी तो उसमें शौर्य और तृष्णा क्या होंगे? कम होंगे। किसी व्यक्ति में शौर्य ज़्यादा होगा तो उसमें बुद्धि कम होगी और तृष्णा कम होगी। जिसमें तृष्णा ज़्यादा होगी उसमें बुद्धि शौर्य दोनों क्या होंगे? कम होंगे। इस प्रकार से उन्होंने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति की आत्मा में तीन प्रकार के गुण पाए जाते हैं, वो कम और ज़्यादा हो सकते हैं। उसे उन्होंने कहा बुद्धि, शौर्य और तृष्णा। इन तीनों के आधार पर उन्होंने कहा कि समाज में न्याय की स्थापना किस प्रकार से होगी कि जो व्यक्ति बुद्धिमान है, जिसमें बुद्धि ज़्यादा है, उसे समाज में आप उच्च पद पर क्या करो, नियुक्त करो। तो समाज में सबसे उच्च जो पद हो जाएगा वो कौन सा पद हो जाएगा? शासक, या आप इसको क्या बोल सकते हो, अभिभावक। तो प्लेटो ने कहा कि जो व्यक्ति सबसे ज़्यादा बुद्धिमान हो उसे आप शासक बना दें, क्योंकि शासक जिसे बनाया जाएगा उसमें क्या होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसमें बुद्धि होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तभी तो वो न्याय की स्थापना करेगा, तभी समाज में अच्छे ढंग से अन्याय की जगह न्याय की क्या होगी, स्थापना होगी। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि जिस व्यक्ति में कौन सा गुण हो, तो जिस व्यक्ति में शौर्य या साहस का गुण हो उसे, शौर्य या साहस का मतलब जो लड़ना अच्छा जानता हो, ठीक है, उसे क्या बनाओ आप, रक्षक बनाओ या क्या बना दो, सैनिक बना दो। तो उसे सैनिक बना दो या फिर क्या बना दो, रक्षक बना दो। तो रक्षा वही करेगा जिसको लड़ना आता है, जिसमें वीरता हो, जिसमें शौर्य हो, उसे आप समाज में कौन सा पद दें, सैनिक या रक्षक का। तीसरे की अगर हम बात करें तो उन्होंने कहा जिस व्यक्ति में तृष्णा तत्व क्या हो, ज़्यादा हो, उसे आप उत्पादक बनाएँ, क्योंकि उत्पादन करने वाला व्यक्ति अगर उसमें तृष्णा ज़्यादा होगी तभी वो ज़्यादा उत्पादन कर सकेगा। तो इस प्रकार से व्यक्तिगत न्याय और सामाजिक न्याय, इनके कितने कितने रूप बताए? तीन रूप बताए। व्यक्तिगत न्याय में उन्होंने तीन रूप बताए कि प्रत्येक व्यक्ति में कम या ज़्यादा बुद्धि, शौर्य और तृष्णा हो सकते हैं। जिसमें बुद्धि ज़्यादा होगी उसमें ये दोनों कम होंगे। बुद्धि ज़्यादा होगी तो समाज में ऐसा पद दो कि वो व्यक्ति अपनी बुद्धि का अच्छे ढंग से क्या कर सके, प्रयोग कर सके। इसलिए जिसमें बुद्धि तत्व ज़्यादा है उसे शासक बना दो, उसे राजा बना दो, ठीक है। जिस व्यक्ति में शौर्य तत्व ज़्यादा है उसे आप क्या बना दो, सैनिक बना दो या रक्षक बना दो, तो आराम से राज्य की क्या करेगा, वो रक्षा करेगा। और जिस व्यक्ति में तृष्णा का तत्व ज़्यादा है उसे आप उत्पादक वर्ग बनाओ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वो राज्य में उत्पादन को बढ़ा सके। इस प्रकार से ये व्यक्तिगत न्याय की स्थापना होगी और इस व्यक्तिगत न्याय के आधार पर समाज में वर्ग बना दिए गए हैं और वो वर्ग कितने बनाए गए? तीन वर्ग, शासक वर्ग, सैनिक वर्ग और उत्पादक वर्ग। इस प्रकार से अगर व्यक्ति के गुणों के आधार पर, ठीक है, आप समाज में क्या बना देते हो, वर्ग बना देते हो, तो किसकी स्थापना हो जाएगी? न्याय की स्थापना हो जाएगी। ये किसने कहा? ये प्लेटो ने कहा। और प्लेटो ने एक महत्वपूर्ण कोटेशन दिया है कि प्रत्येक व्यक्ति, न्याय के बारे में प्लेटो ने क्या कहा कि प्रत्येक व्यक्ति का प्रत्येक व्यक्ति का अपना निर्दिष्ट कार्य करना, तो प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपना निर्दिष्ट कार्य करना और दूसरों के कार्य में हस्तक्षेप न करना न्याय।
तो प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपना निर्दिष्ट कार्य करना, कि जो उसे कार्य मिला है समाज में वो ही कार्य करना, उसके अलावा दूसरों के कार्य में क्या नहीं करना, हस्तक्षेप नहीं करना। अगर प्रत्येक व्यक्ति ऐसा करेगा तो वही न्याय है। ये किसने कहा? प्लेटो ने कहा। तो आप देख सकते हैं जिस व्यक्ति को शासक वर्ग का कार्य मिला है वो शासक वर्ग का ही कार्य करे, दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करे। जिसका काम सैनिक से संबंधित है वो सैनिक से संबंधित ही कार्य करे, दूसरा कार्य नहीं करे। और तीसरा उत्पादक वर्ग, ये अपना ही कार्य करे, दूसरा कार्य नहीं करे। तो जिस व्यक्ति को समाज में जो कार्य दिया गया है वही कार्य करे, दूसरे के कार्य में अगर वो हस्तक्षेप नहीं करेगा तो फिर समाज में किसकी स्थापना हो जाएगी? न्याय की स्थापना हो जाएगी या राज्य में न्याय की स्थापना हो जाएगी। तो इस प्रकार से प्लेटो ने बहुत अच्छे ढंग से न्याय को परिभाषित किया है। आज के लिए इतना ही।